दोस्तों एक ज़रूरी सूचना, अगर आप रेलवे, एसएससी, वीडियो, टेट, शिक्षक भर्ती परीक्षा, यूपीएसएससी या किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो पंचम पब्लिशर का ये बुक जरूर आप खरीद लें और इसकी कीमत सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये है और इसका खरीदने का लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे मिल जाएगा। अगर आप उस लिंक से खरीदेंगे तो आपको सिर्फ पच्चीस रुपये ही लगेंगे और आप ये बुक जो है खरीद सकेंगे। बहुत ही अच्छी बुक है और इसकी खास बात यह है कि आपको यहाँ पे दस प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे और दस वन लाइनर सेट मिल जाएंगे। इसमें साइंस, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स के सारे टॉपिक को डिस्कस किया गया और इसके दस प्रैक्टिस सेट और वन लाइनर भी दिया हुआ है। तो आप वहाँ से ज़रूर खरीद लें और इसका खरीदने का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करें सरलीकरण का। तो आपका स्वागत है math sikho चैनल पे। तो सरलीकरण यानी simplification के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। तो ये वीडियो मुख्य रूप से शिक्षक भर्ती परीक्षा, TET, C TET, UP TET और रेलवे और एएलपी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एसएससी जीडी के लिए भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये वीडियो पूरा लास्ट तक देखें। इस वीडियो में आपको ट्रिक के साथ simplification बताऊंगा, सरलीकरण के सॉल्व करने के लिए बहुत तरीका बताऊंगा। तो उसको सिर्फ तीन से चार सेकंड में आप सॉल्व कर सकते हैं, कोई भी ऐसा प्रश्न आएगा तो। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें और फटाफट वीडियो को लाइक कर दे। जी हाँ, फटाफट वीडियो लाइक कर दे ताकि हमारा हौसला बना रहे, आप के लिए हमेशा ऐसे वीडियो हम लोग लाते रहें। अगर मैथ्स से रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियो चाहिए आपको तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे लिंक दिया हुआ है वीडियो का, और इसके अलावा चैनल के प्लेलिस्ट में जाके बहुत सारे वीडियो का लिंक बना हुआ है, आप वहां से भी चेक कर सकते हैं मैथ्स से रिलेटेड सारे वीडियो। तो आने वाले बहुत सारे एग्जाम के लिए सरलीकरण यानी simplification जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको तीन से चार सेकंड में आप कैसे सॉल्व करेंगे इस वीडियो में आपको तरीका बताऊंगा। तो बढ़ते हैं वीडियो में। देखिए तो रूट अंडर फोर का मतलब क्या होता है, मतलब चार का वर्गमूल। तो इसका मतलब क्या, इसका मतलब है चार का पावर एक बटा दो, चार का पावर एक बटा दो। और यही हम मैं कह दूं कि चार का स्क्वायर यानी वर्ग कितना होता है, तो चार का पावर दो। तो दोनों में अंतर है। तो यहाँ पे देख लीजिए, अगर रूट के अंदर चार दिया है इसका मतलब क्या है, इसका पावर क्या है, एक बटा दो है, एक बटा दो है। तो आपको ऐसे भी दे सकता है, या फिर चार का पावर एक बटा दो भी दे सकता है, या फिर ऐसे वर्गमूल बना के यहाँ पे छोटा सा दो भी लिख सकता है। तो ऐसे लिख सकते हैं। तो कितना हो जाएगा, चार का वर्गमूल दो होता है, ये सबको पता है। जैसे क्यूब रूट ऑफ सिक्स मतलब घनमूल कहते हैं इसको, तो इसका मतलब क्या, छह का पावर एक बट्टा तीन, ये हो गया। तो ये सिंपल सा ट्रिक है, मैं आपको बता देता हूँ। अगर क्यूब रूट है, जैसे आप देखिए क्यूब रूट ऑफ फोर दिया हुआ है और यहाँ पे क्यूब रूट क्यूब दिया हुआ है, तीन दिया हुआ है, तो अगर दोनों का जो है घनमूल है दोनों, तो इन दोनों को एक साथ लिखा जा सकता है, एक साथ मल्टीप्लाई करके लिखा जा सकता है। मतलब घनमूल ऑफ कितना, चार गुना तीन लिखा जा सकता है। ये हो गया कॉन्सेप्ट यहाँ का। आगे मैं आपको बता देता हूँ, जैसे यहाँ देख लीजिए, यहाँ पे कितना है, तीन का क्यूब रूट है, क्यूब रूट मतलब तीन का पावर एक बटा तीन है, और यहाँ पे कितना है, स्क्वायर रूट है, मतलब तीन का पावर कितना है, तीन का पावर एक बटा दो है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जब मल्टीप्लाई करें तीन का पावर एक बटा तीन और तीन का पावर एक बटा दो। अब जब भी, भी बेस, बेस मतलब जो नीचे वाला नंबर सेम होता है, आधार सेम होता है, पावर कुछ भी हो, अगर नीचे वाला सेम है और ये दोनों मल्टीप्लाई में है तो आप इन दोनों को ऐड कर सकते हैं, आप इन दोनों को ऐड कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, अगर इन दोनों का बेस सेम है यानी तीन तीन है, पावर एक बटे तीन एक बटा दो है, दोनों गुना में है, तो यहाँ पे हम लोग जोड़ करके लिख सकते हैं। तो कितना आ जाएगा, तीन का पावर पाँच बटा छः। ये हो गया कॉन्सेप्ट एक। तो मैं आपको जो सवाल बताने वाला हूँ उसके लिए कॉन्सेप्ट बहुत ही जरूरी है। आप यहाँ देख लीजिए, टू इंटू रूट थ्री का स्क्वायर, इसका मतलब क्या है, टू इंटू रूट थ्री कितना बार है, दो बार है। टू इंटू रूट थ्री कितना बार है, दो बार है, वो भी गुना में, स्क्वायर का मतलब यही होता है। तो यहाँ पे दो बार हम लोगों ने लिख दिया। उसके बाद दो में दो का मल्टीप्लाई करेंगे, रूट तीन में रूट तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो चार, और रूट के अंदर तीन गुना तीन आ गया, तो चार और रूट के अंदर क्या है, नौ, नौ का वर्गमूल कितना होता है, तीन, तो चार तीन बारह, ये हो गया आंसर आपका। तो ये था कॉन्सेप्ट, मैं आपके आगे बताता हूँ आगे वाला क्वेश्चन में। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन आपको बहुत मिल जाते हैं एग्जाम में देखने को कि एक बटा रूट तीन प्लस रूट टू दिया हुआ है, इसको क्या करेंगे, इसको सॉल्व करने का क्या तरीका है, तो इसका अपोजिट कैसे निकालते हैं हम लोग। सबसे पहले क्या करेंगे, नीचे में जो दिया हुआ, हर में जो दिया हुआ उसके अपोजिट साइन से, उल्टे साइन से, मतलब प्लस में है तो यहाँ पे माइनस में ऊपर और नीचे बटा में लिख के हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं। ये ट्रिक है एक, मैं बताता हूँ। इसका अपोजिट यहाँ प्लस है तो यहाँ पे माइनस माइनस करके बटा में कर दिए तो ये कट जाएगा खुद से, तो एक, मतलब कोई चेंज नहीं हुआ। और अगर यहाँ पे माइनस रहता तो यहाँ पे हम लोग प्लस प्लस लिख के करते हैं। उसके बाद क्या किए देखिए यहाँ पे, तो ऊपर में कितना है, रूट तीन minus root two, root two हो जाएगा यहाँ पे, और ये गुना ये हो जाएगा, ये गुना ये, ये गुना में है। अब देखिए इसका फॉर्मूला होता है एक, फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी, यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं आपको, A plus B into A minus B का फॉर्मूला होता है A square minus B square, यानी A square minus B square बराबर कितना होता है, ए प्लस बी गुना में ए माइनस बी। चलिए मैं इसको अब सॉल्व करके बताता हूँ। तो क्या हो गया यहाँ पे, A plus B into A minus B, मतलब ए क्या होगा रूट तीन, मतलब रूट तीन का स्क्वायर करेंगे तो रूट तीन का स्क्वायर माइनस फॉर्मूला का माइनस, यहाँ पे फॉर्मूला का माइनस, उसके बाद बी स्क्वायर तो रूट टू का स्क्वायर, तो रूट तीन का स्क्वायर कितना होता है तीन होगा, रूट तीन का स्क्वायर कितना होता है तीन, और रूट टू का स्क्वायर कितना होगा टू, क्योंकि रूट का स्क्वायर मतलब क्या है रूट टू दो बार है, दो बार है तो क्या लिख सकते हैं रूट के अंदर टू गुने टू लिख सकते हैं, मतलब कितना आ जाएगा चार आ जाएगा, तो रूट के अंदर चार मतलब क्या आ जाएगा रूट ये दो हो जाएगा आंसर इसका। तो इसी तरह तीन में भी, तो तीन माइनस दो नीचे में क्या हो गया एक, ऊपर का जो ज्यों कहते हैं वैसे ही, तो ये आपका आंसर हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर एक बटा रूट तीन प्लस रूट दो है तो उसका डायरेक्ट आंसर हम लोग क्या लिख सकते हैं रूट तीन माइनस रूट दो, उसका अपोजिट लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे आंसर आ गया। चलिए ये कॉन्सेप्ट हुआ, आगे मैं आपको बताता हूँ।
दोस्तों वीडियो को जितना हो सके उतना लाइक करें और जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, ताकि आने वाले सारे एग्जाम की तैयारी आपके फ्रेंड्स भी आपके साथ साथ कर पाएँ। तो इस वीडियो को बिना लाइक किए ना जाएं, इससे हमारा हौसला बनता है और रोज़ आपके लिए ऐसे वीडियोस लाते रहते हैं। अगर आपको बाकी सारे वीडियोस देखने हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है मैथ्स के, और डेली करंट अफेयर्स और क्विज का वीडियो हमारे चैनल पर रोज़ सुबह ग्यारह बजे अपलोड किया जाता है, तो उसका प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो का और किसी भी वीडियो का पीडीएफ चाहिए फ्री में, तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर ज्वाइन करें, जिसका number seven zero double four three two three one seven three हमारा व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है। आपको फ्री में मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा, तो जल्दी करें। चलिए उसी के आधार पर एक क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। क्या है, root three plus root two plus one by root three plus root two. तो अभी हम लोगों ने देखा कि वन बाई में जो भी रहता है नंबर, उसका आंसर क्या होता है, डायरेक्ट इसका अपोजिट साइन वाला होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसको तो इसको तो हम लोग सेम ऐसे ही उतार दिए यहाँ पे, इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका माइनस में आंसर आ जाएगा। तो ये लिख सकते हैं हम लोग, डायरेक्ट लिख सकते हैं, इसलिए मैंने इसको ब्लू कलर में लिखा हुआ है। अब क्या करेंगे, देखिए माइनस रूट टू और ये प्लस रूट टू कट गया, बचा कितना, root three plus root three two root three, ये हो गया आंसर। तो आपके ऑप्शन में कौन सा आंसर सही होगा, option number two, two root three. अगला क्वेश्चन भी देख लेते हैं दोस्तों। ये मैं आपको बहुत इजी क्वेश्चन बता रहा हूँ, तो उसके बाद हम लोग क्या इजी से टफ की तरफ बढ़ेंगे। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखें ताकि आपका पूरा कॉन्सेप्ट जो क्लियर हो जाए। और ट्रिक देख लीजिए क्या क्या है। देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे root seven minus root six ऐसे ही लिख देंगे, और इसका क्या हो जाएगा, इसका अपोजिट वाला आंसर हो जाएगा, मतलब root seven plus root six हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए plus minus root six plus root six cut गया, root seven plus root seven two root seven, ये होगा आपका आंसर। चलिए आगे टफ, थोड़ा टफ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक करना ना भूलें ताकि हमारा हौसला बना रहे, लाइक जरूर करें और जितना हो सके उतना अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे हमसे जरूर जुड़ें और फ्री में पीडीएफ मटेरियल आप जरूर हमसे ले जाएं, आपको फ्री में पीडीएफ उपलब्ध कराया जाएगा। दोस्तों ये देख लीजिए आप, ये क्वेश्चन है, पहले क्या है, स्क्वायर रूट है, फिर उसके अंदर स्क्वायर रूट है, फिर उसके अंदर स्क्वायर रूट है, और सबका जो है पावर दिया हुआ है। तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन में क्या करेंगे, ऐसे ये जो चक्रव्यूह की तरह है, इसमें सबसे पहले जो मिडिल वाला नंबर, सबसे बीच वाला नंबर जहां से स्टार्ट है, शुरुआत का जो जड़ है, उसको हम लोग उखाड़ेंगे पहले। देखिए क्या है, जड़ क्या है, पाँच है, मतलब क्या करना है, इसको सॉल्व करने का तरीका क्या है, पाँच, यहाँ पे हमने लिख दिया पाँच, और जो भी होगा इसके पावर में आएगा, जो भी होगा इसके पावर में आएगा। तो पाँच के पावर में क्या लिखेंगे, देखिए यहाँ पे जितना भी पाँच का पावर है, देखिए पाँच का पावर क्या है, तीन है, फिर इस टोटल का पावर कितना है, आठ है, फिर पाँच है, फिर चार, जितना पावर है, जितना पावर है उसको ऊपर लिखेंगे गुना में करके, तीन गुने आठ गुने पाँच गुने चार ऐसे। और जितना रूट में है, देखिए यहाँ पे रूट में बताओ क्या है, रूट के बाहर क्या है, दस है, तो दस लिखेंगे। फिर उसके बाहर क्या है, छः है, यहाँ पे छः है तो छः लिखेंगे, छः दस चार और दो। दो किस लिए मैं बताता हूँ, दो जो है सबसे बाहर वाला जो रूट है वो होता है। तो मैं बताया था आपको कि ऐसे चार दे करके या फिर ऐसे करके चार दे, बात एक ही है। तो वो ये दो जो है स्टूडेंट भूल जाते हैं। ये सबसे बाहरी जो आपको स्क्वायर रूट दिख रहा है, वर्गमूल दिख रहा है, वो होता है यहाँ पे, इसके लिए दो लिखते हैं हम लोग, ठीक है। तो इसको भूलिएंगे नहीं हम लोग। चलिए अब क्या करेंगे, तो जितना भी पावर है उसको ऊपर लिखेंगे और जितना भी रूट में है वो सबको नीचे लिखेंगे। देखिए रूट यानी करनी यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे और काटना स्टार्ट करते हैं हम लोग। क्या करेंगे देखिए यहाँ पे सबसे पहले तीन से दो बार में छः, दो से दो बार में, फिर ये दो से दो कट जाएगा, उसके बाद चार से दो बार में, फिर दो से पाँच बार में, और ये पाँच से पाँच बार में, एक बार में, तो पाँच का पावर एक यानी पाँच हो जाएगा इसका आंसर। ये हो जाएगा आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। तो कितना सिंपल था। सबसे पहले क्या करेंगे, ट्रिक देखिए, पाँच है उसका जितना पावर है उसको ऊपर लिखेंगे और जितना रूट में है उस सबको नीचे लिख के मल्टीप्लाई करना। बाहरी रूट के लिए ये दो जो है जरूर लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि सारा का सारा चीज जो है बाहरी रूट रूट के अंदर है। तो ये हो गया, उसको सॉल्व करते हैं, आंसर आ जाएगा। चलिए और एक क्वेश्चन ऐसा सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। और एक क्वेश्चन देखिए यहाँ पे सेम टू सेम क्वेश्चन थोड़ा अलग है। देखिए सबसे पहले क्या तीन देखेंगे, तो तीन के पावर में अब ये जितना भी है तीन के पावर में लिखेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे तीन का पावर दस बारह दस और आठ, तो लिख दिए दस बारह दस और आठ। उसके बाद रूट में क्या है ये ये देखेंगे तो छः पच्चीस चार और चार। यहाँ पे देखिए अगर ये चार नहीं दिया होता, ये चार अगर नहीं दिया था तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखते हैं, यहाँ पे लिखते गुने दो, क्योंकि स्क्वायर रूट रहता है। लेकिन यहाँ पे फोर्थ रूट दे दिया, यहाँ पे चार दे दिया, मतलब यहाँ पे चार लिखना ही पड़ेगा। अब जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो आराम से आंसर इसका आ जाएगा। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो तीन का पावर चार आएगा और तीन गुने तीन गुने तीन गुने तीन, तीन का पावर चार का मतलब क्या होता है, तीन गुने तीन गुने तीन गुने तीन, तो इसका जो आंसर आ जाएगा इक्यासी, ये हो गया आंसर। एक लास्ट लास्ट और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं आप, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसको सॉल्व अगर स्टूडेंट कर लेते हैं तो अच्छा खासा नंबर जो है स्कोर कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन दिए रहते हैं आपको, एक बटा root one plus root two, एक बटा root two plus root three, ऐसे करके जो है क्वेश्चन दिया हुआ है अप टू कितना तक, एक बटा, यहाँ पे देख लें, एक बटा रूट निन्यानवे प्लस रूट एक सौ। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने का मैं आपको बताया था कि जब जब भी ऐसा नंबर देता है तो इसका अपोजिट नंबर आंसर हो जाता है, तो क्या हो जाएगा, माइनस में आ जाएगा। तो root two minus root one, हमेशा जो है बड़ा वाला पहले लिखेंगे, हमेशा बड़ा वाला पहले लिखेंगे। इस पूरे को हम लोग क्या बोले थे, सॉल्व किए थे। अगर हम, मैं बोला था कि वो एक बटा रूट तीन प्लस रूट टू रहता है तो इसका आंसर क्या होता है, रूट तीन माइनस रूट दो, क्योंकि हमेशा क्या, हमेशा बड़ा वाला पहले लिखेंगे और आंसर जो है निगेटिव में आएगा, ये मैंने आपको बताया था। तो इसमें भी क्या होगा, root two minus root one, यहाँ भी root three minus root two, यहाँ पे root three four minus root four minus root three, ऐसे करते करते बीच में कहीं ना कहीं इस टर्म में देखिए यहाँ पे, यहाँ पे लास्ट टर्म कितना है, root root over ninety nine plus root over hundred, तो इसके पहले कौन सा आया होगा, ये आया होगा, आया होगा ना यहाँ पे। तो अब क्या करेंगे, तो इसका आंसर क्या होगा, ninety nine root ninety nine minus root ninety eight plus उसके बाद आगे क्या होगा, root hundred minus root ninety nine, ऐसे होंगे। अब यहाँ पे मैं आपको चीज बता रहा हूँ, ये देखिए ये प्लस में रूट टू है, ये माइनस में रूट टू है, ये प्लस में रूट थ्री है, ये माइनस में रूट थ्री है, यहाँ पे प्लस में नाइन्टी नाइन है और यहाँ पे माइनस में नाइन्टी नाइन है। तो ये सारे के सारे नंबर कट जाएंगे, सिर्फ और सिर्फ बचेगा कौन सा नंबर, सिर्फ और सिर्फ बचेगा रूट एक सौ और रूट एक, रूट एक सौ और रूट एक। यहाँ पे देखिए ये कट गए, ये कट गया, ये कट गया, ये कट गया, ऐसे करते करते सारे नंबर कट जाएंगे। निन्यानवे भी यहाँ से माइनस निन्यानवे से कट जाता है, अंठानवे भी कहीं ना कहीं आया होगा बीच में, वो कट जाएगा। सिर्फ रूट अंडर एक सौ और माइनस में रूट रूट ओवर वन आएगा। तो माइनस रूट वन का आंसर क्या आता है, रूट वन का वैल्यू क्या आता है, वन आता है। तो यहाँ पे माइनस वन और एक सौ का रूट में अगर वर्गमूल कितना आता है, दस होता है, तो दस में से एक गया नौ, ये हो जाएगा आपका सिंपल सा आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन सेम टू सेम वैसा ही है, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे, अब यहाँ देख लीजिए वही क्वेश्चन है यहाँ पे, लेकिन ये कहाँ तक दिया हुआ है, 120 प्लस रूट ओवर 121। तो इसका मतलब क्या है, सबसे पहला हम लोग क्या बोले, माइनस वन रूट बच जाएगा, रूट में माइनस वन जो है बच जाएगा हमेशा, ये बच जाएगा, और लास्ट वाला टर्म जो है सबसे बड़ा वाला वो बच जाता है। वहाँ पे कितना था लास्ट में, root over ninety nine plus root over hundred था, ऐसे था ना, एक सौ था ना, तो सबसे बड़ा नंबर बच जाता है और सबसे पहला नंबर माइनस में बच जाता है। सबसे पहला नंबर क्या है, एक है, ये माइनस में बच जाएगा और रूट ओवर एक सौ इक्कीस बच जाएगा। तो रूट ओवर माइनस वन मतलब माइनस वन, और इक्कीस का, एक सौ इक्कीस का वर्गमूल होता है ग्यारह। तो यहाँ पे क्या हो गया, देखिए ग्यारह माइनस एक बराबर दस, तो ये हो गया आंसर। तो दोस्तों ये था बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही शानदार ट्रिक से मैंने आपको बताया simplification यानी सरलीकरण के सवालों को। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो जितना हो सके उतना अपने फ्रेंड का शेयर करें और वीडियो को बिना लाइक करें ना जाए।